हेलो दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। देखिए आज एक नया रिक्रूटमेंट निकला है जो कि आपका ministry of commerce and industry का है, ठीक है। देखिए यहाँ पर ministry of commerce and industry, एक मिनट रुकिए, मैं पेन सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर। देखिए हाँ, यहाँ पर देखिए ministry of commerce and industry, okay, जो कि आपका Government of India India के अंदर आता है। तो यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया वैकेंसी निकला है जो कि जिसका नाम है आपका एग्जामिनर, ठीक है। एग्जामिनर का पोस्ट निकला है, टोटल आपका 553, ओके। तो ये आपका सेंट्रल गवर्नमेंट। फिर ये देखा देखिए आपका Group-A Gazetted Officer का पोस्ट है, ठीक है। Group-A Gazetted Officer का पोस्ट है जिसका आपका लेवल 10 का सैलरी मिलेगा। और देखिए यहाँ पर बोला है कि आपका सैलरी कितने से कितने तक होगा, ठीक है। और इसका Official Website देखिए W W W dot Q C I N dot O R G, okay, ये इसका Official Website है, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं इसका क्या क्या रिक्रूटमेंट है। देखिए टोटल इतना सारा वैकेंसी है, ठीक है। टोटल इतना सारा जो कि आपका वैकेंसी निकला है, biotechnology, biochemistry, food technology, chemistry, जो जो डिपार्टमेंट है, ठीक है। यहाँ पर सारा सारा department, computer science, electrical engineering, physics, civil engineering, textile engineering, जो भी है, देखिए टोटल 553 वैकेंसी यहाँ पर है। तो इसका जो पीडीएफ है मैं ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, आप बाद में चेक कर लीजिएगा, पहले यहाँ पर देख लीजिए मैं जो बोल रहा हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए इसका फीस रहेगा आपका thousand rupees, okay, thousand rupees इसका फीस रहेगा। किसके लिए? जो, जो कि जनरल कैटेगरी है और ओबीसी कैटेगरी, ठीक है। General category and OBC category के लिए आपका thousand one one thousand rupees इसका फीस रहेगा। और आपका जो S C, S T, P W D और अदर जो डिसेबिलिटी जो, जो भी है, तो उन लोगों के लिए अगर वोमेन भी होगा, देखिए अगर वोमेन भी होगा तो उन लोगों के लिए भी पाँच सौ रुपये लगा, लगेगा यहाँ पर, ठीक है, फाइव हंड्रेड रुपीज़, ओके। आपका वैसे लग रहा है थाउजेंड, थाउजेंड और अदर्स के लिए लग रहा है फाइव, फाइव हंड्रेड, ओके। मेरा हैंड राइटिंग यहाँ पर थोड़ा ख़राब है, इसको मत देखिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए वैकेंसी क्या बोल रहा है। मैंने तो आपको पहले ही बोल चुका हूँ कि लेवल 10 है, Group-A Gazetted Officer का पोस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, हाँ यहाँ पर देखिए इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है 14 जुलाई से, ओके। आज आपका 21 जुलाई, 21 जुलाई है आज, लेकिन 14 जुलाई से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो चुका है जो कि आपका फोर्थ अगस्त तक चलेगा, अभी भी बहुत टाइम है। और इसका देखिए ई एडमिट कार्ड, मतलब आप जब एग्जामिनेशन देने जाएंगे तो एडमिट कार्ड लगेगा, तो वो आपका चौ-, 14 अगस्त निकलेगा, ठीक है, माने बहुत जल्दी इसका होगा। फिर देखिए इसका जो प्रिलिमिनरी टेस्ट है वो आपका होगा थर्ड सितंबर, सितंबर थर्ड। फिर देखिए इसका रिजल्ट निकलेगा थर्टीन सितंबर, मतलब सारा इन्फॉर्मेशन यही दिया हुआ है। मतलब देखिए इसका नोटिफिकेशन निकला है फोर्टीन जुलाई, फोर्टीन जुलाई से इसका फॉर्म भर्ती होगा, हो रहा है, लेकिन आपका देखिए फाइनल जो है, फाइनल जो लिस्ट वो आपका नवंबर में निकल जाएगा, सब सेवनटीन नवंबर में निकल जाएगा। देखिए उन्होंने बहुत ही जल्दी इसका रिक्रूटमेंट होगा, बहुत, बहुत ही जल्दी इसका आपको जॉब मिल मिल जाएगा, ठीक है। अदर्स जो गवर्नमेंट एग्ज़ाम में क्या होता है कि एक साल दो साल आपको वेट करना पड़ता है, यहाँ पर बहुत ही जल्दी हो रहा है, तो ये बहुत ही बढ़िया है। तो आगे हम देखेंगे इसके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन रहेगा, क्या रहेगा। तो यहाँ पर देखिए सारा डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है, तो आपको अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट यहाँ पर क्या बोल रहा है कि किस में कौन सा माने कैसा वैकेंसी है, एस सी एस सी के लिए, S T, O B C, E W S category, U R category जो भी है, इन लोगों के लिए कैसा वैकेंसी है, माने कहाँ पर कितना वैकेंसी है, सारा डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। इसको भी आप सब लोग देख लीजिएगा पॉज करके। फिर देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका जो हैंडीकैप रहता है, जो जिसको डिसेबिलिटी रहता है, उन लोगों के लिए थोड़ा छूट दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। तो ये सब यहाँ पर है, तो इसको भी आप थोड़ा देख लीजिएगा। यहाँ पर डिस्क्राइब करने के लिए यहाँ पर कुछ है नहीं यहाँ पर। फिर देखिए आगे हम चलते हैं, इसको पॉज करके देख लीजिएगा आप लोग। फिर देखिए हाँ यहाँ पर बोल रहा है क्वालिफिकेशन क्या लाएगा, ठीक है। अब तो हम लोग तो देख चुके हैं कहाँ पर कितना वैकेंसी है, क्वालिफिकेशन क्या लाएगा। देखिए बायोटेक्नोलॉजी अगर है आपको, आपका मास्टर डिग्री लाएगा बायोटेक्नोलॉजी में, और यहाँ पर देखो ऑब्लिक दिया हुआ है, इसका मतलब और micro biology master degree, master degree लाएगा इनमें, ठीक है। Master degree in bio biotechnology और माइक्रोबायोलॉजी और मॉलिकुलर बायोलॉजी और बायोफिजिक्स और इक्विवेलेंट, मतलब यहाँ पर बायोटेक्नोलॉजी के लिए आपका मास्टर डिग्री होना बहुत ही ज़रूरी है इन डिसिप्लिन में, ओके। फिर देखिए बायोकेमिस्ट्री, यहाँ पर भी मास्टर डिग्री लाएगा बायोकेमिस्ट्री में। फिर देखिए फूड टेक्नोलॉजी, फूड टेक्नोलॉजी में क्या बोल रहा है कि बैचलर डिग्री लाएगा, ओके। यहाँ पर मास्टर डिग्री नहीं, ठीक है, यहाँ पर मास्टर डिग्री नहीं लाएगा, यहाँ पर bachelor degree in food technology और इंजीनियरिंग, ठीक है, फूड इंजीनियरिंग और फूड टेक्नोलॉजी कोई भी चलेगा। फिर देखिए केमिस्ट्री, केमिस्ट्री लिए, केमिस्ट्री के लिए भी मास्टर डिग्री लाएगा, मास्टर डिग्री इन केमिस्ट्री और, और bachelor degree in chemical technology और इंजीनियरिंग, ठीक है। अगर आपने केमिस्ट्री में मास्टर डिग्री कर, कर रखा है, मतलब एमसीए कर रखा है, तो एमएससी कर रखा है, सॉरी एमएससी कर रखा है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपका बीटेक होना जरूरी है, ठीक है, तो केमिस्ट्री के लिए। तो पॉलीमर साइंस में, साइंस में देखिए मास्टर डिग्री और आपका लाएगा बीटेक डिग्री, ओके। फिर देखिए बायो मेडिकल इंजीनियरिंग, इसमें भी आपका bachelor degree in bio technology, technology और इंजीनियरिंग, मतलब यहाँ पर भी बीटेक डिग्री लाएगा, यहाँ पर मास्टर डिग्री नहीं है। फिर देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, तो मतलब यहाँ पर तो बीटेक जरूरी है, इंजीनियरिंग बोल रहा है तो यहाँ पर बीटेक लाएगा, ठीक है। फिर देखिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, यहाँ पर है electronics and communication, electronics and communication engineering और यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग दोनों अलग चीज़ होता है, तो दोनों में ही अगर आपका बीटेक हो चुका है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर साइंस में क्या बोल रहा है master degree in computer science, मतलब आपका एमएससी होना जरूरी है और, और आपका क्या होना जरूरी है बैचलर, और बोला है यहाँ पर देखिए और, और आपका बीटेक होना चाहिए, ठीक है। बीटेक इंजीनियरिंग अगर आपने बीटेक कर रखा है कंप्यूटर साइंस में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आपने अगर एमएससी कर रखा है कंप्यूटर के ऊपर तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वैसे आपका फिजिक्स में देखिए यहाँ पर मास्टर डिग्री बोल रहा है, सिविल इंजीनियरिंग के लिए भी बीटेक लगेगा, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए भी बीटेक, यहाँ पर देखिए इसके लिए भी आपका बीटेक लगेगा, टेक्सटाइल इंजीनियरिंग के लिए भी बीटेक लगेगा, ओके। और आपका यहाँ सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़ है यहाँ पर देखिए एज लिमिट, एज लिमिट क्या बोल रहा है, एज लिमिट आपका 21 ईयर से 35 ईयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हैं। जिन लोगों के एज 30 प्लस हो चुका है उन लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। 35 इयर्स तक आपका वैलिडिटी है, ठीक है। एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी, जो जिन लोगों के 30 प्लस हो जाता है उन लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी बहुत ही कम कम हो जाता है, लेकिन बहुत सारा एग्जाम में थर्टी तक ही एज एज लिमिट रहता है, तो उन लोगों के लिए देखिए यहाँ पर बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है, आपका कितने फेज में एग्जाम होगा। एग्जाम आपका तीन फेज में होगा, प्रिलिमिनरी टेस्ट, मेन एग्जाम और इंटरव्यू। आपने पहले देखे थे कि आपका टोटल डेट दिया हुआ था, कब फॉर्म निकलेगा, कब आपका एडमिट कार्ड होगा, कब आपने प्रिलिमिनरी देना है, कब आपको मेंस देना है, वो पहले आपने डेट देखे थे। तो उसी हिसाब से देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा, फिर आपका मेंस होगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। मैं बाद में इसका एक समरी आपको दूंगा, एक जिस्ट दूंगा, पहले आप नोटिफिकेशन देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर तीन टेस्ट होगा यहाँ पर, ओके। फिर देखिए क्या बोल रहे हैं, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में क्या क्या रहेगा, ये आपका ऑनलाइन बेस्ड होगा, ठीक है। यहाँ पर आपका डेढ़ सौ मार्क्स रहेगा, जिसका ड्यूरेशन रहेगा टू आवर्स। और यहाँ पर क्या क्या रहेगा देखिए, यहाँ पर बोल रहा है प्रिलिमिनरी में general English, verbal non verbal reasoning, quantitative aptitude, general knowledge, current affairs, general science, IP legislation in India, W I P O and related treaties. मतलब ये जो पार्ट है ना, ये जो पार्ट देखिए I P legislation in India से W I P O and related treaties, ये जो पार्ट है ये आपका, आप जिस ऑर्गेनाइजेशन के एग्ज़ाम दे रहे हैं दे रहे हैं उस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको ऑनलाइन से पढ़ना पड़ेगा, गूगल गूगल से सर्च करना है, सर्च कर लेंगे, वहाँ से आपको बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा, ठीक है। फिर देखिए ज़्यादा मार्क्स है नहीं, पंद्रह मार्क्स है, तो इसे ज़्यादा कुछ दिक्कत है नहीं। फिर देखिए नेक्स्ट, ये आपका प्रिलिमिनरी हो गया। फिर देखिए मेंस, मेंस में क्या बोल रहा है, मेंस में दो पेपर होगा, पेपर वन होगा एंड पेपर टू, ठीक ठीक है। देखिए ये आपका गैजेटेड ए ग्रुप <clears throat> गैजेट आपका Group-A Gazetted Officer का पोस्ट है, ठीक है। तो इसीलिए थोड़ा एग्जाम टफ है, टफ होगा, ठीक है। पहले अपना आपको प्रिलिमिनरी एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ेगा, फिर आपको यहाँ पर मेंस में paper one and paper two देना पड़ेगा, ठीक है। पेपर वन आपका रहेगा O M R based and paper two रहेगा आपका यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव आंसर, मतलब आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। हैंड हैंड रिटन आपका आंसर शीट होगा, आपको क्वेश्चन देगा उसका भी बेसिस पे आपको हैंड रिटन आंसर देना पड़ेगा, ओके। यहाँ ये रहेगा आपका पेपर टू। देखिए पेपर वन में क्या है, पेपर वन में आपका सौ मार्क रहेगा जो कि आपका ओ एम आर बेस्ड है, और आपका पेपर टू में देखिए तीन सौ मार्क रहेगा, ठीक है। तो आपका पहले जो आपका पेपर वन है इसके लिए आपका दो घंटा दिया जाएगा जो कि आपका सौ मार्क है। और आपको यहाँ पर देखिए ये ये जो सौ मार्क में कैसा क्वेश्चन आएगा ओ एम आर में, पहले आपका आएगा general knowledge and current affairs, फिर आएगा आपका जनरल एप्टीट्यूड, फिर आपका आएगा एलिमेंट्री में mathematics, English language professionally and and आपका देखिए यहाँ पर क्या बोला, देखिए knowledge related to intellectual property rights. मतलब देखिए पहले आपने जो प्रिलिमिनरी दिया तो वहाँ पर भी आपको कंपनी रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके रिलेटेड कुछ था और टॉपिक यहाँ पर भी सेम है, ठीक है। तो आपको जो जिस ऑर्गेनाइजेशन के आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उसके बारे में कुछ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये लोग यही बोल रहा है। फिर देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, पेपर टू, पेपर टू में रहेगा आप जिस डिसिप्लिन से बिलोंग्स करते हैं, मतलब आपने अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के फॉर्म भरे हैं तो आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा, जो कि आपको लिखना पड़ेगा हाथों से, ठीक है। ये आपका ओ एम आर बेस्ड नहीं है। अगर आपने फिजिक्स से फॉर्म भरा है तो आपका फिजिक्स का क्वेश्चन होगा। अगर आपने कंप्यूटर साइंस से भरा है तो आपका कंप्यूटर साइंस के ऊपर क्वेश्चन आएगा, ठीक है, पेपर टू। तो इसमें ये भी आपका 300 मार्क का रहेगा। इसके बाद आपका आएगा इंटरव्यू, ओके। इसके बाद आपका आएगा इंटरव्यू, जो कि आपका 100 मार्क का होगा इंटरव्यू। और इंटरव्यू किसके बेसिस पर होगा, देखिए इंटरव्यू यहाँ पर होगा, क्लियरली लिखा हुआ लिखा हुआ देखिए, candidate on the topic covered in the preliminary and mains examination, मतलब आपका प्रिलिमिनरी एंड मेंस में जितने भी टॉपिक आपने कवर किए हैं, जिसके ऊपर आपने एग्जाम दिए हैं, उसी के ऊपर आपको यहाँ पर इंटरव्यू पूछा जाएगा, ठीक है। यहाँ पर सारा कुछ डिटेल में क्लियरिफाई क्लियर करके दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर ठीक से नोटिफिकेशन पढ़िए, मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पीडीएफ दिया है, वहाँ पर जाके आपको ये आपने चेक कर लेना है। और देखिए मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, जो भी आपका एग्जामिनेशन है आपका टोटली यहाँ पर इंग्लिश में होगा, ठीक है। देखिए the medium of examination for preliminary and mains as well as as well as interview shall be English only, मतलब आपका तीनों जो पार्ट है, तीनों पार्ट आपका इंग्लिश में ही होगा, ठीक है। आपको प्रिलिमिनरी भी इंग्लिश में होगा, मेंस भी इंग्लिश में होगा और आपका इंटरव्यू भी इंग्लिश में ही होगा, जो कि सबसे वाइटल है आपका। अगर आपने यूपीएससी क्लियर किया होगा तो आपको पता होगा कि वहाँ पर थोड़ा बहुत हिंदी चलता है, ठीक है, वहाँ पर इंग्लिश भी चलता है और हिंदी भी चलता है। वैसा कोई दिक्कत नहीं है कि आपको इंग्लिश में ही बोलना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर क्लियरली बोला बोला है कि अगर आपको इंटरव्यू इंग्लिश में ही देना है तो ठीक है। तो आपने जो जो भी है आपको स्पोकन इंग्लिश ठीक कर लेना है। और देखिए मैं यहाँ पर एक समरी दे रहा हूँ, यहाँ पर देख लीजिए समरी इसमें क्या है। देखिए क्या बोला कि प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो आपका डेढ़ सौ मार्क का है, दो घंटा रहेगा। आपका मेंस एग्जामिनेशन आपका paper one and paper two रहेगा। पेपर वन में सौ मार्क रहेगा, दो घंटा, और आपका पेपर टू में तीन सौ मार्क रहेगा, तीन घंटा। फिर देखिए आपका इंटरव्यू जो कि आपका सौ मार्क का होगा। तो यहाँ पर देखिए प्रिलिमिनरी के लिए टोटल Syllabus जो आपका है यही है। फिर देखिए यहाँ पर पेपर वन मेन का ये आपका Syllabus और पेपर टू का तो पहले ही बोला है कि डिस्क्रिप्टिव Syllabus, ठीक है, इसका Syllabus अलग से दिया गया है, तो मैंने यहाँ पर अपलोड नहीं किया है, लेकिन जो मेरा डिस्क्रिप्शन में जो पीडीएफ का लिंक है वहाँ पर जाइएगा आप, आपको पूरा Syllabus मिल जाएगा। ओके, तो यहीं तक था। फिर भी मैं आपको आप लोगों को एक बार Syllabus दिखाई देता हूँ, एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट होल्ड कीजिए आप लोग।
देखिए यहाँ पर, ये देखिए, चलिए यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, Syllabus देखिए बायोटेक्नोलॉजी, ओके, ये आपका पीडीएफ है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया दिया हूँ, ठीक है, वहाँ पर जाके देख लीजिएगा। ये आपका बायोटेक्नोलॉजी देखिए, ऐसा करके जो भी स्ट्रीम है हर स्ट्रीम का Syllabus दिया है। बायोकेमिस्ट्री, ओके, बायोटेक्नोलॉजी था, ये बायोकेमिस्ट्री, फूड टेक्नोलॉजी, ठीक है, जो भी है यहाँ पर देखिए सारा डिटेल। ये, ये आपका पेपर टू में मेंस का पेपर टू का Syllabus है, ठीक है, मेंस में जो पेपर टू है उसका Syllabus, केमिस्ट्री का चला गया, तो ऐसे करके बहुत सारा है, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा इसलिए मैं डिटेल्स नहीं बोल रहा हूँ, इसका पीडीएफ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। सबका सभी स्ट्रीम का दिया हुआ है, यहाँ देखिए यहाँ पर कंप्यूटर साइंस का दिया है, computer science and information technology, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग, सभी का है, सभी का है, ठीक है। दिक्कत करने का कोई बात है नहीं, मैं पूरा डिटेल्स दिया हूँ आप लोगों को। तो आज का वीडियो यहीं तक है, अगर आपको अच्छा लगा हुआ तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और बहुत जम के पढ़ाई कीजिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।